हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे थे Ancient Indian Political Thought, जिसमें हमने लास्ट सेशन में जो महाभारत है, महाभारत में शांति पर्व है जिसमें भीष्म नीति है उसको डिफाइन किया था। एंड आज हम इस सेशन में shukracharya है जिसको shukra niti कहा जाता है वो करेंगे। एंड आज हम इस सेशन में इसकी brief introduction, scope and importance करेंगे। जो shukra niti है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि shukra niti में जैसे हम कहते हैं हमारे महाभारत में वो कुछ डिफाइन किया गया है इंडियन पॉलिटी के रिगार्डिंग, वैसे ही shukra niti में भी बहुत कुछ डिफाइन किया गया है। इसके लिए यही माना जाता है कि shukra niti है वो महाभारत के टाइम से भी पहले एग्जिस्टेंस में आई थी। तो जो shukra niti है उसको shukracharya जी हैं उन्होंने लिखी थी। तो shukracharya जी कौन है? तो पहले हम shukracharya हैं इनकी ब्रीफ इंट्रोडक्शन करते हैं। तो इनके रिगार्डिंग ये कहा जाता है जे ग्रेट एशियन सेज हैं, एक ऋषि मुनि थे जिसको हम प्लेनेट वीनस है उसका स्टेटस देते हैं। जैसे हमारे नवग्रह हैं, नवग्रह में हिंदी में एक शुक्र ग्रह है जिसको वीनस प्लेनेट कहते हैं। तो जे वीनस प्लेनेट है उसके डेटी माने जाते हैं। तो शुक्र, शुक्र देवता और शुक्र ब्रह्मचारी, सप्तऋषि इन नामों से जाने जाते हैं। तो जे असुर और दैत्य इनके भी गुरु माने जाते हैं। तो जैसे हम एशियन थॉट में हम डिवीजन करते हैं, एक तरफ हम देवता लेते हैं एंड उसके ऑपोजिट कौन आ जाते हैं? दानव, जिसको हम असुर और दैत्य कहते हैं। तो जो दैत्य के गुरु बनते हैं, तो जो शुक्र थे इनको स्टार्टिंग से ही पढ़ने का बहुत शौक था। तो जब जे अपने एज में पढ़ने के लिए आश्रम में जाते हैं, उस टाइम जब भी आश्रम में जो लोग थे वो बृहस्पति जी हैं जो देवताओं के गुरु माने जाते हैं, उनको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते थे। लेकिन जबकि shukracharya जी हैं उनको बहुत ही ज़्यादा नॉलेज थी। shukracharya जी की नॉलेज पावर ज़्यादा होने की वजह से भी उनको वो इम्पोर्टेंस नहीं मिली थी जो बृहस्पति जी को मिली थी, क्योंकि वो खुद ही ऋषि के बेटे थे। उन्होंने देखा इस वर्ल्ड में जो दैत्य हैं इनके साथ अन्याय हो रहा है। अन्याय इन द सेंस कि जो भी अच्छी चीज मिलती है वो देवताओं के पास चली जाती है और जो कुछ भी अच्छा नहीं होता वो दानवों को मिल जाता है, जबकि परीक्षण दोनों का इक्वल होता है। जब समुद्र मंथन होता है, जब अमृत निकलता है, अमृत किनको दिया जाता है? देवताओं को दिया जाता है। लेकिन जो दानव थे उनको इसके रिगार्डिंग कुछ भी नहीं दिया जाता। तो Shukracharya जी कहते हैं जिनके साथ अन्याय हो रहा है मैं उसका साथ दूंगा। तो उन्होंने देखा कि देवताओं का तो सभी गुरु बनने को तैयार हैं, लेकिन दानवों का कोई भी गुरु बनने को तैयार नहीं है। तो इसीलिए गुरु shukracharya जी दानवों के गुरु बन जाते हैं। उनको कहते हैं प्रीस्ट ऑफ द असुर और दैत्यस। तो वो एक तरह से जब महाभारत होती है, महाभारत में जो भीष्म थे जिनका नाम पहले देवदत्त था, तब जब उनका जन्म होता है गंगा जी अपने साथ ले जाती हैं और उनको एजुकेशन दिलाती हैं। तो जो माता गंगा है डिफरेंट डिफरेंट ऋषि मुनि हैं उनसे एजुकेशन दिलाती है। उनमें से एक मेंटर भी गुरु shukracharya माने जाते हैं जो भीष्म को शिक्षा देते हैं। एंड जो हमारी वर्ल्ड में सप्त ऋषि हैं, सप्त ऋषि, उनमें से एक ऋषि कौन है? shukracharya जी माने जाते हैं। तो जो shukracharya जी हैं जी सबसे ब्राइटेस्ट प्लेनेट माना जाता है, अर्थ के बहुत ही ज्यादा क्लोज है। तो जो शुक्र है, जिस संस्कृत वर्ड शुक्र है जिसका मीनिंग है ब्राइट, तो ये पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा ब्राइट प्लेनेट है। यूनिवर्स में इतना ब्राइट प्लेनेट कोई भी नहीं है जितना वीनस है। जब भी सूर्य उदय होता है उससे पहले या रात के टाइम में अगर आप आसमान में देखोगे जो सबसे ब्राइट होता है वो कौन सा होता है? वीनस प्लेनेट है। इसके लिए साइंटिस्ट ये भी मानते हैं कि शुक्र प्लेनेट को देखने के लिए आपको किसी भी दूरबीन की जरूरत नहीं है। तो ये इतना ब्राइट है। तो जो पुराण है हमारे पुराण में ये कहा गया है जो shukracharya जी हैं, शुक्रा जी को भगवान शिव ने संजीवनी विद्या है वो दी थी। संजीवनी विद्या का मीनिंग क्या होता है? जब किसी की डेथ हो जाती है तो मंत्रों से उस पर्सन को जीवित कर देना। तो shukracharya जी की तपस्या से शिव जी प्रसन्न होते हैं और उनको संजीवनी विद्या है वो प्रोवाइड कराते हैं जब उन्होंने कठोर तपस्या की थी। तो जो shukracharya जी हैं इनके फादर भी भृगु ऋषि थे और मदर काव्य माता मानी जाती है। इस तरह ये भी ऋषि मुनि थे, लेकिन इन्होंने देवताओं को ना चुनकर दानवों को चुना था क्योंकि उनका कोई साथ नहीं दे रहा था। तो ये होगी ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ आचार्य शुक्रा जी की। तो जो shukra niti है वो क्या डिफाइन करती है? जो shukra niti है, नीति क्या कहती है कि हमको कैसे सत्य की राह पर चलना चाहिए, हमको कैसे कर्म करने चाहिए, आपके फंक्शंस क्या हैं, आपकी ड्यूटीज क्या हैं। तो shukra niti धर्म, धर्म का मीनिंग क्या होता है? ड्यूटी होते हैं। तो एशियन थॉट में धर्म ड्यूटी को ही माना जाता था, राइटसनेस को माना जाता था। तो shukra niti में भी यही सब कुछ डिफाइन किया गया है। तो shukra niti है मानी जाती है It is the last authentic and elaborate written document on ancient Indian polity. तो जो हमारी Ancient Indian पॉलिटी है इसमें सबसे ऑथेंटिक, सबसे इलेबोरेट कौन सा लास्ट जो हमारे पास ग्रंथ है वो shukra niti ही मानी जाती है। तो ये बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स हैं इनके साथ डील करती है, जैसे origin of the state, administration है, किंगशिप है, हर एक एस्पेक्ट से ये डील कर रही है। इसमें टैक्सेशन पॉलिसी है बहुत इलेबोरेट वे से डिफाइन की गई है। इसमें टोटल 2200 श्लोक्स हैं जिसको 4 चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है और जिनमें से चैप्टर 1 एंड 2 है वो किंग, किंगशिप के साथ रिलेटेड है, चैप्टर थर्ड एथिक्स के साथ रिलेटेड है। तो shukracharya जी एथिक को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, तो ये एथिक के साथ रिलेटेड है। And chapter fourth army, taxation system है, एडमिनिस्ट्रेशन है, रिवेन्यू सिस्टम है, हर एक एस्पेक्ट से डील करता है। जो shukra niti है आज के टाइम में भी प्रिवेल करती है। तो shukra niti बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे पास रिटर्न डॉक्यूमेंट बन जाता है। जो shukra niti है हम कहते हैं इसको महाभारत से भी पहले एग्जिस्टेंस में थी, shukracharya जी ने लिखा था, लेकिन जो इसकी एक्सपेक्टेड डेट ऑफ कंपोजिशन है बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्सल है। इसके लिए कोई भी रेडी नहीं है, कोई भी ऑथर है वो ये नहीं मानता कि इसको महाभारत के टाइम में लिखा गया होगा, जिससे पहले लिखा गया होगा। तो ये बहुत ही डाइवर्जेंट व्यू रखते हैं जितने भी हिस्टोरियंस हैं। तो highly divergent views are held regarding the date of shukra niti. Shukra niti को कब लिखा गया है? Some consider written by Shukracharya, others in the medieval period. कुछ तो मानते हैं कि इसको shukracharya जी ने लिखी होगी, लेकिन इसके ऑपोजिट ये भी माना जाता है कि इसको मेडिवल पीरियड में लिखा होगा, क्योंकि जो भी shukra niti को पढ़ते हैं उसमें जो कुछ भी डिफाइन किया गया है इसमें टेंथ, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन सेंचुरी है, इनके जो इंसिडेंट्स हुए थे वो भी डिफाइन किए गए हैं। तो इससे यही लगता है कि इसको राइट किया गया होगा। तो जो यू एन घोषल हैं, आर एल मिश्रा हैं, वो क्या कहते हैं? वो कंक्लूड करते हैं जो shukra niti है it may be written between 1200 to 1600 AD, क्योंकि जो shukra niti में फायर गन है उसको डिफाइन किया गया है और मोस्टली थिंकर्स यही मानते हैं जो फायर गन है Ancient Thought में, Ancient Indian पॉलिटिक्स में एग्जिस्ट ही नहीं करती थी, क्योंकि जब भी महाभारत है या फिर कोई और वॉर होती है उसमें कभी भी हमको फायर गन है इसका इंसिडेंस नहीं मिलता है। तो इसीलिए ये मेडिवल पीरियड में ही इन्वेंट हुई है, तो इसीलिए इसको माना जाता है 1200 से लेकर 1600 एडी तक लिखी गई होगी। तो it was not written at a stretch और written in a period of years, इसको एक टाइम में नहीं लिखा गया, but it was continued to be written for a very long period. हो सकता है इसको बहुत लॉन्ग पीरियड तक राइट किया गया हो, जिसकी वजह से मेडिवल पीरियड है इसके भी इंसिडेंट्स हैं shukra niti में आ गए हैं। लेकिन जो shukra niti है shukracharya से ही संबंधित मानी जाती है। यही माना जाता है कि shukracharya जी ने ही लिखा होगा। या फिर इसके बाद जो बाद में shukra niti को पढ़ते हैं उसके बाद कुछ राइटर्स हैं उन्होंने कुछ राइट किया होगा। तो जो shukra niti है इसका स्कोप क्या है, scope of shukra niti, इसके लिए ये कहा जाता है shukra niti बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव, कंप्लीट, डिटेल डील करती है with the administrative functions of the state. तो इसमें जो एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस हैं उनको बहुत अच्छे से डिफाइन किया गया है कि इनकी क्या ड्यूटीज होनी चाहिए। सक्सेशन है, मीनिंग राजा के बाद राजा का बेटा ही गद्दी पर बैठता है, पहले तो यही डिफाइन किया गया था, लेकिन shukracharya जी ने सक्सेशन के लिए भी बहुत ज्यादा थ्योरीज दी हैं, हम उनकी स्टडी नेक्स्ट सेशन में करेंगे। तो जो गवर्नमेंट के फंक्शनिंग है इनके ऊपर क्या चेक्स लगने चाहिए, जो मिनिस्टर्स हैं इनकी अपॉइंटमेंट कैसे होनी चाहिए, ये सब कुछ shukra niti में डिफाइन किया गया है। ये तो सोसाइटी के डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं इनके साथ भी डील करती है, वरना सिस्टम कैसा होना चाहिए इसको भी डिफाइन किया गया है। आर्मी सिस्टम, एफिशिएंट आर्मी है, बाकी सभी ये मानते हैं जो आर्मी होती है वो हार्ट है, लेकिन जब हम shukra niti को पढ़ते हैं तो ये आर्मी को माइंड बताते हैं। एफिशिएंट आर्मी की बहुत ही इंपॉर्टेंस बताई है। Well neat judicial system and scientific way of punishment है वो डिफाइन किया गया है। इन्होंने फर्स्ट टाइम कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की बात की है। जितने भी हमारे पास एशियंट ग्रंथ हैं उनमें से किसी में भी मोनार्की को ही डिफाइन किया है, किसी ने भी ये नहीं कहा कि कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की होनी चाहिए। ऑल्दो रिपब्लिक है इसको कोई नहीं मानता, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है इसको shukra niti डिफाइन करती है, इसीलिए इसका स्कोप बहुत ही ज्यादा वाइडर है। तो जो shukra niti है इसकी इंपॉर्टेंस भी बहुत ज्यादा है, क्योंकि इसमें हर एक चीज को बहुत ही अच्छे से डिफाइन किया गया है। इसका मेन पर्पस क्या है? To advise the king about the proper administration of the state as an organisation for the welfare of the subjects. Meaning इन्होंने जी कहा है जो एडमिनिस्ट्रेशन है, एक स्टेट है, वो क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका पर्पल सिर्फ लोगों का वेलफेयर करना ही होता है। तो वेलफेयर का कॉन्सेप्ट आज का मॉडर्न कॉन्सेप्ट नहीं है, इसको shukra niti में भी डिफाइन किया गया है। It is not a book of theoretical discourse but a book of practical knowledge. तो इसमें थ्योरेटिकल एस्पेक्ट नहीं है, प्रैक्टिकल नॉलेज भी डिफाइन की गई है। जैसे इसमें राजा को एडवाइस दी गई है, अगर आपके पास पावर है, आपकी शक्ति है, आपको उस पावर को कभी भी शो ऑफ के लिए यूज नहीं करना चाहिए। मीनिंग मान लो आप अपने फ्रेंड्स में, ग्रुप्स में बैठे हैं, अगर कोई आपको बूस्टअप करता है कि आप तो बहुत पावरफुल हो, आप ये हो, आपको वहां पर अपनी शक्ति का प्रदर्शन कभी नहीं करना चाहिए। इससे आपका एनिमी है, एनिमी को आपकी पावर पता चल सकती है। तो इस तरह इन्होंने प्रैक्टिकल नॉलेज भी दी है, जिसमें कहा गया है जो आपके सीक्रेट्स हैं उसको किसी के सामने भी डिस्क्लोज नहीं करने चाहिए। Not to show your power, your secrets. ये एडवाइस भी shukra niti में डिफाइन की गई है। Shukracharya made a very valuable contribution to the Hindu science of polity. Meaning कई बार एग्जाम्स में ये क्वेश्चन भी आ जाते हैं कि Shukracharya made a very valuable contribution to the Hindu science of polity. इसको आपको इलेबोरेट करना है, एक्सप्लेन करना है। तो इसमें भी जो shukra niti है वो डिफाइन हो जाती है, जिसमें इसके हर एक एस्पेक्ट हैं उसकी स्टडी आती है। एंड जो हम आने वाले सेशन में shukra niti को डिफाइन करेंगे, इसको आपको डिटेल में डिस्कस करना है। एफिशिएंट टैक्सेशन सिस्टम है, बहुत ही अच्छे से डिफाइन किया है। प्रॉपर जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन है जो shukra niti में डिफाइन किया गया है। तो सॉवरेंटी ऑफ द पीपल इसको डिस्क्राइब किया है। तो इससे पहले लोगों को सॉवरेन नहीं कहा गया था, सॉवरेन राजा को कहा जाता है। कहते एक राजा को लोगों के जो कहते हैं उनके अकॉर्डिंग ही वर्क करना चाहिए। अगर लोग चाहते हैं कि हमारा राजा है वो हमारे वेलफेयर के लिए काम करे, उसको वही काम करना चाहिए। अगर लोगों को लगता है कि राजा हमारे वेलफेयर के लिए काम नहीं कर रहा है तो लोग डिनाई भी कर सकते हैं टैक्स देने में। इतनी पावर लोगों को दी गई है। तो ये सब कुछ shukra niti में ही डिफाइन किया गया है। तो इस तरह आज हमने इस सेशन में इसके ब्रीफ इंट्रोडक्शन की है। नेक्स्ट सेशन में हम theory of state and functions of the state करेंगे। होप सो कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो post comment box, and video अच्छी लगी तो please like and share with your friends. Thank you so much and have a nice day.